एक बार प्रेम से बोलिए, गंगा मैया की जय, सूर्य भगवान की जय। सारे तीर्थ बार बार, गंगा सागर एक बार। नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है और मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामना। भक्तजन, मकर संक्रांति क्यों मनाई जाती है? मकर संक्रांति के अलग अलग नाम, मिलते जुलते त्यौहार क्या है? आइए हम विस्तार से जानते हैं मकर संक्रांति के बारे में। और मकर संक्रांति के बहुत ही पौराणिक बाबा गोरखनाथ की कथा एक प्रचलित है, वो कथा आज हम श्रवण करेंगे। मकर संक्रांति के मकर राशि में प्रवेश करने की घटना से जुड़ा है। जब सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं तब मकर संक्रांति मनाई जाती है। खगोल शास्त्र के अनुसार सूर्य जब दक्षिणायन से उत्तरायण होते हैं या पृथ्वी की उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर मुड़ता है, उस दिन मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। मकर संक्रांति हर वर्ष 14 या 15 जनवरी को मनाई जाती है। सूर्य एक साल में 12 राशियों में क्रमशः गोचर करते हैं। वह जिस राशि में प्रवेश करते हैं उसकी संक्रांति होती है। 14 जनवरी 2023 को सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं, इसलिए यह सूर्य की मकर संक्रांति है। मकर संक्रांति के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने और जरूरतमंद लोगों को काला तिल के लड्डू, चावल, सब्जियां, दाल, हल्दी, फल आदि दान करने की परंपरा है। देवताओं के दक्षिणायन रात और उत्तरायण रात होता है दिन में। आइए इसके बारे में भी कुछ जानते हैं। शास्त्रों के अनुसार सूर्य जब दक्षिणायन में रहते हैं तो उस अवधि को देवताओं की रात्रि व उत्तरायण के छह माह को दिन कहा जाता है। दक्षिणायन को नकारात्मक और अंधकार का प्रतीक तथा उत्तरायण को सकारात्मक एवं प्रकाश का प्रतीक माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन यज्ञ में दिए गए द्रव्य को ग्रहण करने के लिए देवता धरती पर अवतरित होते हैं, इसलिए इसी मार्ग से पूर्णतमाय शरीर को छोड़कर स्वर्ग आदि लोकों में प्रवेश करती है। देश भर में मकर संक्रांति का पर्व विभिन्न नामों से जाना जाता है। आइए जानते हैं इसके बारे में। मकर संक्रांति के अलग नाम और मिलते जुलते त्यौहार कुछ इस प्रकार से हैं। खिचड़ी मकर संक्रांति को खिचड़ी भी कहा जाता है। खासकर पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार एवं झारखंड, उत्तराखंड में मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी बनाकर खाई जाती है और इस वजह से इसका नाम खिचड़ी भी है। मकर संक्रांति को गोरखपुर के गोरखनाथ मंदिर में खिचड़ी चढ़ाने की परंपरा है। प्रयागराज में इस दिन माघ मेले का आयोजन होता है। मकर संक्रांति को माघी के नाम से भी जानते हैं। पौष संक्रांति पश्चिम बंगाल में मकर संक्रांति को पौष संक्रांति कहते हैं। सूर्य को मकर में प्रवेश हिंदू कैलेंडर के पौष माह में होता है, इसलिए इसे पौष संक्रांति कहते हैं। इस दिन स्नान के बाद काला तिल दान किया जाता है। मकर संक्रांति पर ही वर्ष में एक बार गंगा सागर में स्नान का आयोजन होता है। यहाँ देश भर के लोग स्नान के लिए आते हैं। उत्तरायण पर्व। गुजरात और राजस्थान में मकर संक्रांति को उत्तरायण पर्व के नाम से मनाया जाता है। इस अवसर पर वहाँ के लोग पतंग उड़ाकर उत्सव का आयोजन करते हैं। इसमें शामिल होने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं। उत्तरायण के दिन स्नान और व्रत करने का विधान है। संक्रांति। आंध्र प्रदेश में संक्रांति नाम से तीन दिन का पर्व मनाया जाता है। महाराष्ट्र में इसे मकर संक्रांति या संक्रांति के नाम से मनाया जाता है। यहाँ के लोग गजक और तिल के लड्डू खाते एवं दान करते हैं। माघी संक्रांत। जम्मू में यह पर्व उत्तरायण और माघी संक्रांत के नाम से विख्यात है। कुछ लोग इसे उत्तरायण, अतरायण अथवा अतरनी के नाम से भी जानते हैं। मकर संक्रमण। दक्षिण भारतीय राज्य कर्नाटक में मकर संक्रांति को मकर संक्रमण कहते हैं, पर वहाँ भी इस दिन स्नान और दान करने की परंपरा है। सूर्य जब राशि एक दूसरे राशि में प्रवेश करता है तो वह संक्रमण काल होता है। जिस राशि में करता है उससे जुड़कर वह संक्रमण कहलाता है। चौदह जनवरी या पंद्रह जनवरी को सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं, इसलिए यह मकर संक्रमण कहलाता है। बिहू। असम में मकर संक्रांति के दिन बिहू मनाया जाता है। इसे माघ बिहू या भोगाली बिहू भी कहा जाता है। इस दिन लोग नई फसलों की खुशी में उत्सव मनाते हैं। कई प्रकार के व्यंजन बनाकर जाते हैं। पोंगल। तमिलनाडु में मकर संक्रांति की तरह पोंगल मनाया जाता है। इस दिन सूर्य देव को खीर का भोग लगाते हैं। लोहड़ी। पंजाब और दिल्ली, हरियाणा समेत कुछ अन्य जगहों पर मकर संक्रांति से एक दिन पूर्व लोहड़ी मनाई जाती है। इस दिन को नई फसल की खुशी में मनाते हैं। मकर संक्रांति से जुड़ी पौराणिक मान्यताएं। आइए जानते हैं मकर संक्रांति से जुड़ी पौराणिक मान्यताएं क्या हैं। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन ही भगवान विष्णु के अंगूठे से निकली देवी गंगा जी भागीरथ के पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होकर सागर में जा मिली थी और भागीरथ के पूर्वज महाराज सगर के पुत्रों को मुक्ति प्रदान हुई थी। इसीलिए इस दिन बंगाल के गंगा सागर में कपिल मुनि के आश्रम पर एक विशाल मेला लगता है तथा साल में एक बार गंगा सागर में स्नान का आयोजन होता है। इसलिए कहा जाता है, सारे तीर्थ बार बार, गंगा सागर एक बार। बंगाल के गंगा सागर में स्नान करने का महत्व ही कुछ अलग है। मकर संक्रांति के दिन गंगा सागर में स्नान करने का बहुत महत्व है। एक अन्य पौराणिक प्रसंग के अनुसार भीष्म पितामह महाभारत की युद्ध की समाप्ति के बाद सूर्य के उत्तरायण होने की प्रतीक्षा करते रहे। उन्होंने मकर संक्रांति पर ही अपनी प्राण त्यागे थे। यह भी मान्यता है कि इस दिन माँ यशोदा ने कृष्ण को प्राप्त करने के लिए व्रत किया था। इसी क्रम में हम आज आइए जानते हैं बाबा गोरखनाथ की एक प्रचलित कथा क्या है।
कहा जाता है कि मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी बनाने की प्रथा बाबा गोरखनाथ के समय से शुरू हुई थी। कहते हैं कि अब खिलजी ने आक्रमण किया था, तब नाथ योगियों को युद्ध के दौरान भोजन बनाने का समय नहीं मिलता था और ये भूखे ही लड़ाई के लिए निकल जाते थे। उस समय बाबा गोरखनाथ ने दाल, चावल और सब्जियों को एक साथ पकाने की सलाह दी। ये झटपट तैयार हो जाती थी। इससे योगियों को भरपेट खाना हो जाता था और ये काफ़ी पौष्टिक भी होती थी। बाबा गोरखनाथ ने इस व्यंजन का नाम खिचड़ी रखा। खिलजी से मुक्त होने के बाद मकर संक्रांति के दिन योगियों ने उत्सव मनाया और उस दिन खिचड़ी का वितरण किया। तब से ये मकर संक्रांति पर खिचड़ी बनाने की प्रथा की शुरुआत हुई। मकर संक्रांति के मौके पर गोरखपुर के बाबा गोरखनाथ मंदिर में खिचड़ी का भी मेला लगता है। इस दिन बाबा गोरखनाथ को खिचड़ी का भोग लगाया जाता है और लोगों में इसे प्रसाद के रूप में वितरित किया जाता है। इसकी धार्मिक महत्व बहुत ही ज़्यादा है। सूर्य और शनि का मिलन है। कहा जाता है कि मकर संक्रांति के दिन सूर्यदेव अपने पुत्र शनि के घर में जाते हैं। चूँकि शनि देव मकर राशि के स्वामी हैं, उनके घर में सूर्य के प्रवेश मात्र से शनि का प्रभाव छीन हो जाता है, क्योंकि सूर्य के प्रकाश के सामने कोई नकारात्मक नहीं टिक सकता। मान्यता है कि मकर संक्रांति पर सूर्य की साधना और इनसे संबंधित दान करने से सारे शनि जनित दोष दूर हो जाते हैं। ज्योतिष में उड़द की दाल को शनि से संबंधित माना जाता है। ऐसे में उड़द की दाल की खिचड़ी खाने से शनिदेव और सूर्यदेव दोनों की कृपा प्राप्त होती है। इसके अलावा चावल को चंद्रमा का कारक, नमक को शुक्र, हल्दी को गुरु बृहस्पति और हरी सब्जियों का बुध का कारक माना जाता है। वही खिचड़ी की गर्मी से इसका संबंध मंगल से जुड़ा है। इस तरह मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खाने से कुंडली में करीब करीब सभी ग्रहों की स्थिति बेहतर होती है। तो ये थी हमारी मकर संक्रांति से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मकर संक्रांति की महत्वपूर्ण बातों को जानने के लिए आप सभी का धन्यवाद। सूर्य भगवान की जय।